हेलो, मैं Shrimati Aaradhna Gandhara, subject biology. Biology subject को स्टडी करने के लिए पहले उसके मीनिंग को जानना आवश्यक है। बायोलॉजी वर्ड दो शब्दों से मिलकर के बना है, बायो एंड लोगोस। हिंदी में कहेंगे तो जीव विज्ञान। बायो अर्थात ऑर्गेनिजम्स, लोगो लो, लॉजी लोगोस शब्द से बना है, जिसका अर्थ है टू स्टडी। जीव विज्ञान अर्थात ऐसा विज्ञान जिसमें जीवों का अध्ययन किया जाता है। इस विषय को स्टडी करने के लिए यहाँ मैं एक मॉडल दिखा रही हूँ जो कक्षा नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी विद्यार्थियों के सिलेबस को स्टडी करने के लिए काम में आएगा। और सभी को अपने शरीर को जानने की इच्छा होती है। इस मॉडल में हमारे शरीर के कुछ सिस्टम, कुछ तंत्र जो हमारे शरीर की विभिन्न गतिविधियों को, विभिन्न उपापचयी क्रियाओं को, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को संचालित करते हैं, उन्हें दिखाया गया है। वो किस प्रकार, in which manner arrange in our body, हमारे शरीर में किस प्रकार से पाए जाते हैं, उन्हें इस मॉडल में दिखाने का प्रयास किया गया है। और इससे निश्चय ही सभी को हमारे तंत्रों को जानने में लाभ होगा। हमारे तंत्रों को काफी हद तक विद्यार्थी समझ पाएंगे। कुछ तंत्रों को के नामों को विद्यार्थी जानते हैं, कुछ को नयों को हम जानेंगे। यहाँ हम सिस्टम की बात करें तो इस मॉडल में क्रम से जब हम देखेंगे तो सर्कुलेटरी सिस्टम परिवहन तंत्र, मस्कुलर सिस्टम पेशीय तंत्र, रेस्पिरेटरी सिस्टम श्वसन तंत्र, मस्तिष्क ब्रेन, हार्ट हृदय और एक्सक्रीटरी सिस्टम उत्सर्जन तंत्र की रचना को और उनके शरीर में पाए जाने की व्यवस्था को दिखाया गया है। इस मॉडल के द्वारा हमारे शरीर में किस प्रकार से विभिन्न भाग पाए जाते हैं उनको आप देखेंगे। इसका विस्तृत इस मॉडल में हम देख रहे हैं। सबसे पहले देखिए परिवहन तंत्र, जिसमें सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसमें धमनियों और शिराओं, आर्टरीज और वेन्स को दिखाया गया है। देन मस्कुलर सिस्टम, पेशीय तंत्र, जिसमें मसल्स को दिखाया गया है। नंबर थ्री रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र, जिसमें आप देख रहे हैं रिब्स, लंग्स, लंग्स के इंटरनल स्ट्रक्चर, फेफड़ों की आंतरिक रचना, ट्रैकिया, क्योंकि लंग्स हमारे शरीर में रक्त को, ब्लड को प्योरीफाई करने का काम करते हैं, उनकी रचना को दिखाया गया है। ये लंग्स, यहाँ पर हृदय को दिखाया जा रहा है। हृदय और लंग्स, हार्ट और फेफड़े, ये दोनों साथ में मिलकर काम करते हैं। एक रक्त को पंप करता है, ब्लड को पंप करने का काम करता है, पंपिंग स्टेशन है, और दूसरा ब्लड को प्योरीफाई करने का काम करता है, जिसे हम लंग्स या फेफड़े कहते हैं। और ये लंग्स या फेफड़े हमारे शरीर को, के पूरे ब्लड को प्योर करने का काम कर रहे हैं, इसलिए इन्हें सुचारू रूप से चलाना चाहिए। इसी क्रम में आगे डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र को हम देख रहे हैं। और पाचन तंत्र में आप इसमें देख रहे हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, छोटी आंत, बड़ी आंत, स्टमक, आमाशय और उनकी व्यवस्था, उनका अरेंजमेंट का क्रम किस प्रकार, in which manner stomach connected with the digestive, stomach connected with the intestine, stomach आमाशय किस प्रकार से कनेक्ट हो रहा है उसको दिखाया गया है। इस डाइजेस्टिव सिस्टम की स्ट्रक्चर को स्टडी करने के बाद हम आगे जा रहे हैं, जिसमें दिखाया गया है हमारे ब्रेन को, हमारे मस्तिष्क को, जिसमें स्कल में किस प्रकार ब्रेन व्यवस्थित होता है, कहाँ हमारे हृदय की, हमारा हार्ट की पोजीशन क्या है, हमारा हृदय हमारे शरीर में, हमारी बॉडी में कहाँ स्थित है, इसे दिखाया गया है। हृदय, हार्ट हमारे शरीर का मुख्य भाग है, मेन पार्ट है, जो पूरे ब्लड को पंप करने का काम करता है। पूरे सर्कुलेटरी सिस्टम से, वेन्स से, शिराओं के द्वारा अशुद्ध रक्त आता है और प्योर ब्लड आर्टरीज, धमनियों के माध्यम से पूरे शरीर में प्रवाहित होता है। इस प्रकार हृदय और फेफड़े मिलकर हमारे रक्त के शुद्धिकरण का काम परिसंचरण माध्यम के साथ में रहकर करते हैं। अंत में दिखाया गया उत्सर्जन तंत्र, जो उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालने का कार्य हमारे शरीर से करता है। ये उत्सर्जी तंत्र की रचना को, एक्सक्रीटरी सिस्टम के स्ट्रक्चर को जब हम देखेंगे तो ये एक्सक्रीट आउट करता है हमारी बॉडी के जितने भी पॉइजनस सब्सटेंसेस हैं, जितना भी वेस्ट मटेरियल है उसको। और इस सिस्टम को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए हमारी बॉडी में दो किडनी, दो वृक्क की उपस्थिति होती है। ये दोनों किडनी, दोनों वृक्क यूरेटर, यूरिनरी ब्लेडर और यूरेथ्रा से कनेक्ट हो करके शरीर से उत्सर्जी पदार्थों को बाहर निकालने का काम करती है। धन्यवाद।